हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे आखिरी मैनुअल रिपोर्ट हमारी बैलेंस शीट। हमने ट्रायल बैलेंस देख लिए, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देख लिया रिपोर्ट बनाकर, और आज हम देखेंगे बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट किस तरीके से बनाते हैं इसको हम देखते हैं। तो जैसे टैली में हमने ये अप्रैल मंथ का ट्रायल बैलेंस ओपन कर रखा है। अब इस ट्रायल बैलेंस में देखो क्या क्या है। प्राइमरी ग्रुप्स में कैपिटल अकाउंट है, करंट लाइबिलिटीज़ है, फिक्स्ड एसेट्स है, करंट एसेट्स है और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है। तो हम इसमें एक तरफ का कॉलम हमारा जो रहता है वो रहता है आपका लाइबिलिटीज़ का, और एक तरफ का कॉलम हमारा जो रहता है वो रहता है एसेट्स का। ठीक है, अब लाइबिलिटीज़ में क्या क्या आता है, इस तरफ कैपिटल आ जाता है और करंट लाइबिलिटीज़ आ जाती है, एसेट्स में क्या क्या आ जाते हैं हमारे, एसेट्स में हमारे आ जाते हैं फिक्स्ड एसेट्स और करंट एसेट्स। और क्या बचता है इसके बाद हमारा, देखो कैपिटल हो गया, करंट लाइबिलिटीज़ हो गया, फिक्स्ड एसेट्स हो गया, करंट एसेट्स हो गया, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बचा है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और इनकम को हम बैलेंस शीट में इसलिए शो नहीं करते हैं क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस रिपोर्ट में हम इन दोनों के ऊपर ही एक रिपोर्ट बनाते हैं, तो बैलेंस शीट में उसका टोटल ला के लिख दिया जाता है सीधा सीधा। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कैपिटल अकाउंट, यहाँ पर देखो बैलेंस शीट में क्या होता है कि एक्चुअल अमाउंट लिखा जाता है। आप अभी ट्रायल बैलेंस में अगर देख रहे हो तो आपका कैपिटल अकाउंट कितना बता रहा है, आठ लाख रुपए क्रेडिट बता रहा है और चार हज़ार पाँच सौ रुपये डेबिट बता रहा है, यानी कि ये ड्राइंग कर लिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर बैलेंस शीट में ऐसे नहीं, बैलेंस शीट में क्या लिखा जाता है, प्लस माइनस करके एक्चुअल अमाउंट क्या है वो यहाँ पर फिल किया जाता है। तो जैसे आपका आठ लाख रुपए है, सात लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ हमारा जो टोटल आया वो सीधा यहाँ लिख देंगे। ठीक है, करंट लाइबिलिटीज़ निकालेंगे तो करंट लाइबिलिटीज़ में क्या क्या ऐड होगा आपका, सेंट्री क्रेडिटर और एडवांस फ्रॉम कस्टमर। तो अप्रैल में आपने सेंट्री क्रेडिटर कितने का किया है, इक्कीस हज़ार दो सौ और तीस हज़ार का एडवांस लिया, तो इक्यावन हज़ार दो सौ आपका करंट लाइबिलिटीज़ होगा। देख लो करंट लाइबिलिटीज़ आपका इक्यावन हज़ार दो सौ आ रहा है।
ठीक है? इसके बाद बात करें फिक्स्ड एसेट की तो फिक्स्ड एसेट में आपने जो भी कुछ खरीदा था, फर्नीचर खरीदा, कंप्यूटर, एसी, मोबाइल, उन सब का अमाउंट टोटल करके आप यहाँ लिख सकते हैं। या आपने ट्रायल बैलेंस बना ही लिया है तो आप वहाँ से टोटल यहाँ पर ला के लिख सकते हैं पैंसठ हज़ार सात सौ। करंट एसेट्स करंट एसेट्स में क्या क्या है आपका? करंट एसेट्स में आपके deposit asset, cash in hand और बैंक अकाउंट आता है। तो ये सब आप टोटल वहाँ पर लिख सकते हैं। सात लाख सत्तर हज़ार आठ सौ। सात लाख सत्तर हज़ार आठ सौ। ये टोटल आ जाएगा। लेकिन बैलेंस शीट बनाने के लिए सबसे पहले आपको ट्रायल बैलेंस बना लेंगे तो आपको ज़्यादा ईजी पड़ेगा ये। ठीक है? पहले आप ट्रायल बैलेंस बना लो और प्रॉफिट एंड लॉस रिपोर्ट भी पहले बनेगी क्योंकि उसका टोटल यहाँ लिखा जाता है। अब देखिए, अगर प्रॉफिट एंड लॉस में आपका प्रॉफिट ज़्यादा आता है तो फिर आपको इस साइड लिखना है प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस। और अगर लॉस ज़्यादा आता है तो फिर इस साइड लिखेंगे, किस साइड? एसेट्स की साइड में। ठीक है? ये ध्यान रखना है आपको। अगर प्रॉफिट ज़्यादा है तो लेफ़्ट साइड में और अगर लॉस ज़्यादा है तो राइट साइड में, एसेट्स की साइड। अब क्योंकि अप्रैल मंथ में हमारी कोई इनकम तो थी नहीं, जैसे हमने प्रॉफिट एंड लॉस रिपोर्ट में देखा भी है, तो उसमें हमको सिर्फ लॉस ही हुआ था दस हज़ार दो सौ रुपये का, जो हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का टोटल था दस हज़ार दो सौ रुपये। तो इसका टोटल हमें यहाँ पर बैलेंस शीट में लिखना है। तो क्योंकि अब लॉस ज़्यादा है तो किस साइड लिखेंगे? एसेट्स की साइड। तो यहाँ पर किस तरीके से लिखते हैं? प्रॉफिट एंड लॉस, यहाँ सीधा टोटल लिख दिया जाएगा दस हज़ार दो सौ। ठीक है, अब नीचे इसका ग्रैंड टोटल आ जाता है। आठ लाख छियालीस हज़ार सात सौ आ गया ये, और यहाँ पर देख लेते हैं। आठ लाख छियालीस हज़ार सात सौ। तो ये आपकी इस तरीके से अप्रैल मंथ का बैलेंस शीट बन जाएगी। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर नोट कर लें और फिर खुद बना के देखें, क्योंकि आपको ये हर मंथ की बनानी, मैंने अप्रैल की बताई है, अब आपको मैं नेक्स्ट मंथ की बताता हूँ मई की। तो मई की किस तरीके से बनेगी, तो सबसे पहले तो हम वही सब कुछ कर लेते हैं। यहाँ पर फटाफट से लाइबिलिटीज़ और एसेट्स लिख लेते हैं ऊपर, इस साइड पर एसेट्स, क्या क्या आएगा इधर? कैपिटल अकाउंट आएगा और करंट लाइबिलिटीज, इस तरफ आपका फिक्स्ड एसेट्स, फिक्स्ड एसेट्स और करंट एसेट्स। ठीक है, ट्रायल बैलेंस हम ओपन कर लेते हैं मई का। ये आ गया हमारा ट्रायल बैलेंस मई का। अब देखो मई के ट्रायल बैलेंस में क्या क्या है, कैपिटल अकाउंट है लिख दिया हमने बैलेंस शीट में, करंट लाइबिलिटीज़ भी लिख दी, फिक्स्ड एसेट्स भी हो गया, करंट एसेट्स, डायरेक्ट इनकम भी है और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस भी है। तो हमने जब प्रॉफिट एंड लॉस रिपोर्ट बनाई थी मई की, तो उसमें इन दोनों का निकाल दिया था कि कितना टोटल हमें प्रॉफिट या लॉस हो रहा है। ठीक है, तो वो हम सीधे ही वहाँ लिखेंगे, तो इन दोनों को लेने की आवश्यकता वहाँ है नहीं, तो हम सीधे सीधे ये लिखेंगे। अब की बार देखो कैपिटल अकाउंट कितना लिखा जाएगा, अब की बार आठ लाख में से नौ हज़ार पाँच सौ माइनस होंगे, तो आठ लाख माइनस नौ हज़ार पाँच सौ, सात लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ आया, तो वो हम यहाँ अपनी बैलेंस शीट के सात लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ। करंट लाइबिलिटीज़ क्या है, करंट लाइबिलिटीज़ आपकी चौदह हज़ार दो सौ की रह गई, तो आप यहाँ पर चौदह हज़ार दो सौ लिख देंगे। फिक्स्ड एसेट तो वही है, देख लेते हैं फिर भी, हाँ पैंसठ हज़ार सात सौ ही है, तो पैंसठ हज़ार सात सौ के फिक्स्ड एसेट आ गए। अब करंट एसेट्स क्या है, तो करंट एसेट्स आपको आठ लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ पचास, यहाँ लिख देंगे हम आठ लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ पचास। ठीक है, अब प्रॉफिट एंड लॉस, तो प्रॉफिट एंड लॉस रिपोर्ट जो हमने बनाई थी मई की, इसमें देखो हमें कितना प्रॉफिट हुआ था, इनकम हुई थी हमारी एक लाख तीस हज़ार रुपये और हमारे खर्चे हुए थे उनतीस हज़ार एक सौ पचास रुपये का। तो जब हमने इसको माइनस किया तो प्रॉफिट कितना निकल गया, एक लाख आठ सौ पचास रुपये का हमें नेट प्रॉफिट हुआ था। तो ये अमाउंट हमें वहाँ पर लिखना है। अब की बार देखो प्रॉफिट ज़्यादा है तो प्रॉफिट ज़्यादा होने पर किस साइड लिखते हैं, लेफ्ट साइड, और लॉस ज़्यादा होने पर राइट साइड लिखते हैं। तो अब की बार हम इस साइड लिखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस एक लाख आठ सौ पचास। ठीक है, अब इनका टोटल कर देंगे यहाँ पर ग्रैंड टोटल में।
ठीक है, ऐसे इस साइड कर देंगे, दोनों साइड इक्वल आ जाएगा तो आपका सही है माना जाएगा। और अगर इससे पहले की रिपोर्टें आपकी सही बनी हुई हैं, trial balance, profit and loss, तो बैलेंस शीट तो सही बनेगी क्योंकि टोटल आपके सही हैं सारे। ठीक है, इस तरीके से बैलेंस शीट्स को बनाया जाता है। अब आपको बैलेंस शीट अच्छे से समझ में आ गई होगी अप्रैल की, क्योंकि वो सिंगल मंथ होता है स्टार्टिंग मंथ, तो मैं उसकी बताता हूँ, और उसके बाद मर्ज करके कैसे बनाते हैं तो वो भी बताता हूँ। तो इसमें कुछ है ही नहीं, आपको ट्रायल बैलेंस से बस देखते हुए और बनाते चले जाना है। तो इसकी भी आप अप्रैल से लेके मार्च यानी लास्ट मंथ तक के पर मंथ बैलेंस शीट बनाकर रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमारी बैलेंस शीट बनाने का वीडियो ख़त्म होता है। Thank you.